सुभद्रा कुमारी चौहान के काव्य में जिन सांस्कृतिक मूल्यों को, जिस राष्ट्रीय चेतना को हम देख पाते हैं, वो वास्तव में Hindi जगत में, Hindi काव्य में एक विलक्षण उपलब्धि है। सुभद्रा कुमारी चौहान, जिनका जन्म 16 अगस्त 1904 में नागपंचमी के दिन हुआ था, इलाहाबाद में जो निहालपुर नामक स्थान है वहां पर वो जन्मी थी। उनके पिता ठाकुर श्री रामनाथ सिंह और माता धीराज कुंवर इस रूप में उन्हें जाना जाता था। उनके पति ठाकुर लक्ष्मण सिंह चौहान थे और वो राजपूत वंश से संबद्ध थी। महिपाल सिंह उनके दादा का नाम था और जो लोहंदा के जमींदार थे। वो कुल चार बहनों के साथ पांच बहनों वाला परिवार था। दो भाई थे। सुभद्रा कुमारी चौहान अपने माता पिता की सातवीं संतान थी। मित्र और पथ के साथी, उसमें वो महादेवी वर्मा को याद करती हैं। उनकी राष्ट्रीय सांस्कृतिक जो Hindi जगत की, Hindi काव्य की इस तरह की जो काव्यधारा है, उसमें सुभद्रा कुमारी चौहान ने अपनी विशिष्ट जगह, विशिष्ट स्थान बनाया। राष्ट्रीय सांस्कृतिक काव्यधारा यूं तो मुख्य रूप से छायावादी काव्यधारा के समानांतर ही चलती रही, अजस्र रूप से प्रवाहित होती रही। एक तरफ छायावादी कवि अपनी राष्ट्रीय चेतना की भावाभिव्यक्ति के माध्यम से काव्य सृजन कर रहे थे, स्वतंत्र और प्रत्यक्ष रूप से और कहीं कहीं परोक्ष रूप से इस राष्ट्रीय चेतना को हम, जैसे महादेवी वर्मा भी दीप मेरे जल अकंपित, पंथ रहने दो अकेला, तो ये जो स्वतंत्रता सेनानी थे, राष्ट्रीय चेता थे, उनके उनको समर्पित कविताएं वो लिख रही थी। तो परोक्ष और प्रत्यक्ष रूप में ये काव्यधारा चलती रही। दूसरी तरफ राष्ट्रीय सांस्कृतिक धारा के कवियों ने देशभक्ति के भाव को राष्ट्रीय चेतना से परिपूर्ण करके निडरता के साथ, निर्भयता के साथ प्रस्तुत किया। वो भी तब जब हम गुलाम थे, अंग्रेज हम पर काबिज थे, आजादी का सपना हम सब बुन रहे थे, तब इस तरह के हमारे राष्ट्रीय सांस्कृतिक काव्यधारा के कवियों ने न केवल Hindi में अपितु भारत की Hindi इतर अन्य अनेक भाषाओं में इस चेतना को उद्घाटित किया, जागृत किया और इसका मंत्र संचरित किया। एक प्रतिष्ठित कवित्री के रूप में सुभद्रा कुमारी चौहान का प्रवेश होता है और उनकी राष्ट्रीय चेतना पर जब हम विचार करते हैं तो वो स्वाधीनता की चेतना से स्पंदित कवित्री के रूप में हमारे सामने आती हैं। उनके लिए राष्ट्रहित सर्वोपरि रहता है। हर जगह, हर काव्य में, हर कविता में, हर काव्यांश में देश प्रेम और स्वतंत्रता की अनुगूंज उनकी कविता में सर्वोपरि उपस्थित होती है, प्रतीत होती है। बहुत ही प्रसिद्ध कविता उनकी महारानी लक्ष्मीबाई पर, जिसको हम बाल्यकाल से पढ़ते सुनते आते हैं, कंठस्थ है, और उसको पढ़ते हुए समूह में उसका जब गायन करते हैं तो रोंगटे खड़े हो जाते हैं। बुंदेले हर बोलों के मुंह हमने सुनी कहानी थी, खूब लड़ी मर्दानी वो तो झांसी वाली रानी थी। वास्तव में रानी लक्ष्मीबाई, जिनका संबंध झांसी से था, उनकी जो मर्दानगी थी, उनकी जो निडरता थी, राष्ट्र के लिए बलिदान हो जाने की जो संकल्प शक्ति थी, उसके प्रति इससे सुंदर श्रद्धांजलि संभवतः कोई और नहीं हो सकती थी जो सुभद्रा कुमारी चौहान ने अपनी इस कविता के माध्यम से दी। बुंदेले हरबोलों के मुंह हमने सुनी कहानी थी, महलों ने दी आग झोंपड़ी ने ज्वाला सुलगाई थी, महलों ने दी आग झोंपड़ी ने ज्वाला सुलगाई थी, वह स्वतंत्रता की चिनगारी अंतरतम से आई थी। ये जो भावना है, महारानी लक्ष्मीबाई को स्मरण करते हुए, उनके प्रदेय को नमन करते हुए सुभद्रा कुमारी चौहान ने ये बहुत ही अविस्मरणीय काव्य, ये कविता Hindi जगत को दी। राष्ट्र का गौरव गान उनकी काव्यगत विशेषताओं का एक प्रमुख आयाम बनकर उभरा। सुभद्रा कुमारी चौहान की देश प्रेम की भावना राष्ट्रीय चेतना के केंद्र में रहती है। उनकी कविताओं में अतीत के स्वर्णिम गौरव का गान स्पष्ट दृष्टिगोचर होता है। अतीत के स्वर्णिम गौरव गान की भावना छायावादी कवियों में भी गद्य और पद्य दोनों में दिखाई देती है। वही सांस्कृतिक राष्ट्रवादी इस काव्यधारा में भी हम देख सकते हैं। इन बुंदेलों की झांसी में शस्त्रों बिना तार कैसा, देश प्रेम की मतवाली को जननी पुरस्कार कैसा। और मातृभूमि की वंदना, <clears throat> जिस पृथ्वी पर हमने जन्म लिया, जिसे हम मां के समतुल्य मानते हैं, इसलिए उसे मातृभूमि कहते भी हैं। उस मातृभूमि की वंदना करना, उसकी माटी से तिलक करना, उस राष्ट्रीय सांस्कृतिक काव्यधारा के समस्त कवियों ने इस मातृभूमि वंदना को जननी जन्मभूमि स्वर्ग से महान है, इस भावना को अपने रचना धर्मिता से पाठकों तक पहुंचाया। सुभद्रा कुमारी चौहान का विवाह जब स्वतंत्रता सेनानी ठाकुर लक्ष्मण सिंह चौहान से हुआ, तब उन्होंने व्यक्तिगत हितों की तिलांजलि दे दी और स्वाधीनता आंदोलन की डगर पर चुनौतियों को स्वीकार करते हुए मातृभूमि वंदना में जीवन अर्पित कर दिया, न्यौछावर कर दिया। ये जो मर मिटने का भाव देश के लिए, मातृभूमि के लिए, राष्ट्र के लिए और राष्ट्र के नागरिकों के लिए, पापों के गढ़ टूट पड़ेंगे, रहना तुम तैयार सखी। पापों के गढ़ टूट पड़ेंगे, रहना तुम तैयार सखी, विजय हम तुम मिलकर लेंगी, अपनी मां का प्यार सखी। ये जो धरती मां है, इसका स्नेह, इसका आशीष, ये वरदान है। और समकालीन समसामयिक जीवन की जो भावनाएं थीं, जो संवेदनाएं थीं, सुभद्रा कुमारी चौहान ने अपने साहित्य में इतिहास बोध के माध्यम से, युग बोध के माध्यम से, राष्ट्रीय चेतना के माध्यम से कविताओं में पिरोते हुए उसे एक सशक्त दस्तावेज बना दिया। चाहे बाल गंगाधर तिलक हों, चाहे लाला लाजपत राय हों, चाहे महात्मा गांधी हों, उनकी प्रेरणा, इन सबने सुभद्रा कुमारी चौहान को रह रहकर अनुप्राणित किया, प्रेरित किया, उद्बोधित किया, जागृत किया। तिलक लाजपत गांधी जी भी बंदी कितनी बार हुए, जेल गए, जनता ने पूजा, संकट में अवतार हुए। जब देश संकटों से गुजर रहा था तो ये अवतारी पुरुष हमारे समक्ष उपस्थित हुए। इनकी निडरता ने, इनके जुझारूपन ने, इनकी जीवनी शक्ति ने, इनकी राष्ट्रीय चेतना ने विदेशियों को, आक्रांताओं को, शासकों को, उनकी उनकी बुनियाद को हिला दिया। स्वाधीनता में स्त्रियों का योगदान भी विलक्षण था। इसलिए रानी लक्ष्मीबाई की वीरता और उनके साहस साहस गाथाओं के बखान स्वरूप न जाने कितनी अन्य स्त्रियों के मन पटल पर सुभद्रा कुमारी चौहान ने देशभक्ति की रेखा अंकित कर दी। ये जो कविता है, खूब लड़ी मर्दानी वह तो झांसी वाली रानी थी, इस कविता ने भारत की असंख्य महिलाओं और स्त्रियों के चित्त में इस जुझारूपन का, इस संघर्षशीलता का, इस राष्ट्रीय चेतना का बीज वपन कर दिया। सिंहासन हिल उठे राजवंशों ने भ्रिकुटी तानी थी। सिंहासन हिल उठे राजवंशों ने भ्रिकुटी तानी थी। बूढ़े भारत में भी आई फिर से नई जवानी थी। खूब लड़ी मर्दानी वह तो झांसी वाली रानी थी। गुमी हुई आजादी की कीमत सबने पहचानी थी। दूर फिरंगी को करने की सबने मन में ठानी थी। अब ये जो सामूहिक एकता थी, ये जो समेकित एकता थी, सबने मिलकर फिरंगियों को, हम पर काबिज हुए अंग्रेजों को देश से निकाल बाहर करने का संकल्प मन में ठान लिया था, बना लिया था। इसलिए जिस गुलामी के कारण हमने आजादी की कीमत को पहचाना, उसकी महत्ता को अनुभव किया, अनुभूत किया, तो फिरंगियों को निकाल बाहर करने का संकल्प भी लिया।
राजनीतिक राष्ट्रीय चेतना यह भी महत्वपूर्ण बिंदु है, आयाम है। सुभद्रा कुमारी चौहान ने भारत भूमि को सफल विश्व संस्कृति का केंद्र बताया। प्रसाद भी लिखते हैं, जहां पहुंच अनजान क्षितिज को मिलता एक सहारा। तो अनु अनुप ये जो हमारा जो मधुमय देश है, ये वास्तव में विलक्षण है। सुभद्रा कुमारी चौहान ने विदा जैसी कविता लिखी, वीरों का कैसा हो बसंत, जलियां वाले बाग में बसंत, राखी की चुनौती, विजयदशमी, मातृ मंदिर में व्यथित हृदय, ऐसी न जाने कितनी कविताएं राष्ट्रीय और राजनीतिक चेतना का पर्याय बनकर हमारे सामने आई और जो विलक्षण सृजन शक्ति से सशक्त लेखनी सुभद्रा जी के पास थी, जिसमें एक रचना धर्मिता की शक्ति एक अलग तरह से उभर कर हमारे सामने आती है, उसका परिणाम है कि उन्होंने इस तरह की असंख्य अनेक कविताओं का सृजन किया। आते हो भाई, पुनः पूछती हूं कि माता के बंधनों बंधन की है लाज तुमको, तो बंदी बनो, देखो बंधन है कैसा, चुनौती है, राखी की है लाज तुम्हें। ये जो राखी की लाज शपथ देकर, सौगंध देकर वो भारतवासियों को, राष्ट्रवासियों को जागृत करती हैं, इसकी आजादी के लिए प्रेरित करती हैं, प्रस्तुत रहने के लिए, उन्हें उपस्थित रहने के लिए उनका आह्वान करती हैं। क्रांतिपरक राष्ट्रीय चेतना भी सुभद्रा कुमारी चौहान की कविताओं में यत्र तत्र सर्वत्र विद्यमान है। वह क्रांतिपरक कवित्री के रूप में भी जानी जाती हैं। स्वाधीनता आंदोलन के दौरान वे जहां कहीं भी भाषण देती, उसमें उनकी देशभक्ति का ओज, उत्साह, उमंग, शौर्य और पराक्रम ये दिखाई देता। वो निर्भय थी, वो निडर थी, वो इस स्वतंत्र चेतना से युक्त धरती की माटी से निर्मित थी। इसलिए उन्होंने जहां कहीं भी वक्तव्य दिया, देश की आजादी के लिए प्रेरित किया, उसमें एक ओजस्विता, मुखर रूप से प्रकट होती है। कॉन्स्टिट्यू कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में 22 सितंबर 1937 को दिए गए उनके भाषण में उनकी इस तेजस्विता को हम सहज ही अनुभव कर सकते हैं। 1937 जो कि गुलाम भारत का समय था। हम जानते हैं कि हम उन्नीस सौ सैंतालीस में 15 अगस्त को आज़ाद हुए। तो आज़ादी से लगभग 10 वर्ष पहले जब चारों तरफ से स्वतंत्र चेतना का बिगुल बज रहा था, तो उस असेंबली में उनके भाषण में सुभद्रा कुमारी चौहान ने जो वक्तव्य दिया वो उनकी निर्भीकता और निडरता का परिचायक है। ब्रिटिश सरकार के कारखाने में हमारे लिए फेडरेशन की बेड़ियां तैयार की जा रही हैं और हमारे समझदार सलाहकार और हमारे सावधान सलाहकार हमें सलाह देते हैं कि उसे पहन लें। पहन के एक बार देखी तो सही, कौन जाने एक बार पहनने के बाद वह कोई जेवर साबित हो। ऐसे सलाहकारों को हमारा उत्तर यही है कि बस अब बहुत हो चुका, अब हम इस रुपहले फंदे में नहीं फंसेंगे। वो जानती थी कि ये गुलाम बनाकर रखने वाली सत्ता ये न जाने किस तरह की वैचारिक बेड़ियों में इन स्वतंत्रता सेनानियों को जकड़ लेना चाहती है, लेकिन निडरता और निर्भयता से, निर्भीकता से सुभद्रा कुमारी चौहान इस प्रस्ताव को ठुकरा देती हैं, इन फंदों को ठुकरा देती हैं। अब हम ऐसा शासन विधान नहीं चाहते जिसमें मेड इन इंग्लैंड की छाप लगी हो। हमें तो हिंदुस्तान में बनाया हुआ ऐसा शासन विधान चाहिए। सच बात को तो यह है कि हिंदुस्तान की आत्मा विदेशी सत्ता के खिलाफ अब क्रांति कर बैठी है। कितना महत्वपूर्ण वाक्य है। सच बात तो यह है कि हिंदुस्तान की आत्मा विदेशी सत्ता के खिलाफ अब क्रांति कर बैठी है। तो ये जो क्रांति चेतना है, यह जो स्वतंत्र चेतना का शंखनाद है, ये असेंबली में सुभद्रा कुमारी चौहान सुनाती हैं। कोमल बालक मरे यहां गोली खाकर, कलियां उनके लिए गिराना थोड़ी लाकर, आशाओं से भरे हृदय में छिन्न हुए हैं, अपने प्रिय परिवार देश से भिन्न हुए हैं। न जाने कितने परिवार बिखर गए, अपने परिकर मित्रों, परिजनों से बिछड़ गए, लेकिन उन्होंने समझौता नहीं किया। वो निडरता के साथ, निर्भीकता के साथ जूझते रहे, संघर्ष करते रहे और आज़ादी के उस स्वप्न को साकार करने के लिए वो लालायित दिखाई देते रहे। कुछ कलियाँ अधखिली यहाँ इसलिए चढ़ाना, करके उनकी याद अश्रु के ओस बहाना, तड़प तड़प कर वृद्ध मरे हैं गोली खाकर। ये जो ये जो उद्बोधन गीत है, ये जो जागृति गीत है, ये जो सुप्त आत्माएँ हैं उन्हें जगाने का भाव है, वो सुभद्रा कुमारी चौहान की कविताओं में सर्वत्र दिखाई देता है। जिन्होंने आज़ादी के लिए, राष्ट्र के लिए आत्मदान दिया, आत्मदान किया, बलिदान किया, उनकी भावना को राष्ट्र मुक्ति का मुख्य आधार स्तंभ सुभद्रा जी बताती हैं। सुभद्रा कुमारी चौहान की राष्ट्रीय चेतना में देश के प्रति एक अद्भुत, एक विलक्षण समर्पण, एक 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 निराला बलिदान का भाव ये मुखर होता है। इसलिए कहती भी हैं, गिरफ़्तार होने वाले हैं, आता है वारंट अभी, धकसा हुआ हृदय मैं सहमी, हुए विकल साशंक सभी। किंतु सामने दीख पड़े, मुस्कुरा रहे थे खड़े खड़े, रुके नहीं आँखों से आँसू, सहसा टपके बड़े बड़े। तो ये जो मुस्कुराकर और आर्द्र नेत्रों से वो इस आज़ादी का स्वागत करते हुए दिखाई देते हैं। पगली यों ही दूर करेगी माता का यह शैशव कष्ट। रुका वेग भावों का दीखा, आहा मुझे यह गौरव स्पष्ट। सुभद्रा कुमारी चौहान क्रांतिकारी भावनाओं में लिप्त दिखाई देती हैं। कहीं समर्पण से सर्वाधिक नतमस्तक हुई तो वह है धार्मिक भारत की संस्कृति के समक्ष उन्होंने अपना माथा झुकाया। तो जो धार्मिक भारत की सांस्कृतिक चेतना है, उसके प्रति वो शीश नवाती हैं। जेल हमारे मनमोहन के प्यारे पावन जन्म स्थान। भगवान कृष्ण का जन्म वह तो कारावास में हुआ था।
तो उस जेल से क्या डरना? हमारे तो आराध्य जेल में पैदा हुए, इसलिए हम तो उस अनुवंश से, उस वंश से हैं। जेल हमारे मनमोहन के प्यारे पावन जन्म स्थान, तुझको सदा तीर्थ मानेगा कृष्ण भक्त यह हिंदुस्तान। तो जेलों से डर नहीं है, कारावास से कोई भय नहीं है। अगर शासक, अगर सत्ता आज़ादी का स्वर बुलंद करते हुए कारावास का मार्ग दिखाए तो कवित्री कहती हैं, हमें उसका कोई भय नहीं, हमारे तो आराध्य स्वयं जन्मे ही उस कारावास में है, इसलिए हमें उसकी कोई डर की भावना नहीं है। संघर्ष का भाव और कर्म का समन्वय उसके साथ जुड़ा हुआ है। स्वातंत्र्य आंदोलन के इतिहास में हम देखें, स्वाधीनता की संप्रेषित होती हुई परिभाषा के काल में हम देखें, आज़ादी की आकांक्षा जगाने में स्वातंत्र पथ पर जेल की यातनाएँ झेलकर स्वाधीनता के स्वप्न को साकार करने में सुभद्रा जी, सुभद्रा कुमारी चौहान जी की भूमिका बहुत सक्रिय, बहुत रचनात्मक और बहुत ही महत्वपूर्ण रही है। इसलिए राष्ट्रीय चेतना में संघर्ष का और कर्म का समन्वय स्थापित करते हुए, स्वातंत्र आंदोलन को सही दिशा देते हुए देश के प्रति गहरी मानसिक आसक्ति के कारण उनका समग्र साहित्य आज भी देश के प्रति राष्ट्रभाव को मजबूती प्रदान करने का काम कर रहा है और लगातार वह उद्बोधित कर रहा है। विश्वास, प्रेम, साहस है जीवन के साथ मेरे। विश्वास, प्रेम, साहस है जीवन के साथ मेरे। कहने वाली सुभद्रा कुमारी चौहान आज केवल राष्ट्रीय सांस्कृतिक धारा की कवित्री के रूप में ही याद नहीं की जाती, अपितु उनका व्यक्तित्व और उनका कृतित्व स्त्री के सशक्तिकरण की भारतीय अवधारणा की एक महत्वपूर्ण कड़ी बनकर हमारे समक्ष उभरता है। उसे हम सदा सर्वदा स्मरण करते रहेंगे, ऐसा हम कह सकते हैं। आ स्वतंत्र प्यारे स्वदेश आ, स्वागत करती हूँ तेरा, तुझे देखकर आज हो रहा दूना प्रमुदित मान मेरा।
आ उस बालक के समान जो है गुरुता का अधिकारी, आ उस युवक वीर सा जिसकी विपदाएं ही हैं प्यारी, आ उस सेवक के समान तू विनयशील अनुगामी सा, अथवा आतु युद्ध क्षेत्र में कीर्ति ध्वजा का स्वामी सा, आशा की सूखी कविताएं तुझको पोफिर तुझको पाफिर लहराई, अत्याचारी की कृतियों को निर्भयता से दर्शाई। ये जो चेतना है, भावना है, ये वास्तव में अद्भुत है। और कश्मीर से कन्याकुमारी तक, एक छोर से दूसरे छोर तक, एक सीमा से दूसरी सीमा तक, चारों तरफ एक अखंड राष्ट्र, इसकी परिकल्पना सुभद्रा जी करती हैं। इसलिए अखंड राष्ट्रगान करते हुए कुछ विशेष अर्थों में उनका राष्ट्रीय चेतना से परिपूर्ण सृजन कार्य पूरे Hindi साहित्य में बेजोड़ है, अतुल है, अतुलनीय है। सुभद्रा कुमारी चौहान का जो राष्ट्रीय काव्य है वो मात्र प्रलयवादी वृथा भावुकता पर आश्रित नहीं है। वो जीवन के प्रधान कर्तव्य की अभिव्यक्ति के रूप में हमारे सम्मुख आता है। वो कर्मवादी साहित्य है, वो संकल्पवादी साहित्य है, वो प्रेरणा युक्त काव्य और सृजन वास्तव में वंदनीय और स्तुत्य है। उनके काव्य में जलियांवाला बाग में बसंत, झांसी की रानी की समाधि पर सेनानी का स्वागत जैसी न जाने कितनी राष्ट्रीय कविताएं अलग अलग रूप में स्वाधीनता की अलग जगाती हैं। कह दे अतीत अब मौत त्याग, लंके तुझ में क्यों लगी आग, एक कुरुक्षेत्र अब जाग जाग, बतला पहले अनुभव अनंत, वीरों का कैसा हो बसंत। एक बहुत लंबी कविता के रूप में उन्होंने इस कविता का सृजन किया। हल्दी घाटी के शिलाखंड, ए दुर्ग सिंहगढ़ के प्रचंड, राणा ताना का कर घमंड, दो जगह आज स्मृतियां ज्वलंत, वीरों का वैसा ही बसंत, भूषण अथवा कवि चंद, अब बिजली भर दे वह छंद नहीं है, कलम बंधी स्वच्छंद नहीं, फिर हमें बताए कौन हंत, वीरों का कैसा हो बसंत।
इस तरह हम देख सकते हैं कि अनुचित यह कहना भी नहीं होगा कि आधुनिक राष्ट्रीय सांस्कृतिक चेतना के एक कुशल व्यक्तित्व के रूप में, एक सफल व्यक्तित्व के रूप में सुभद्रा जी ने नेशनैलिटी के कैनवस पर बहुत व्यापक रूप से भव्य फलक पर अपनी पहचान बनाई। मैं उन्मत्त प्रेम की प्यासी हृदय दिखाने आई हूं, जो कुछ है वह यही पास है, इसे चढ़ाने आई हूं। चरणों पर अर्पित है, इसको चाहो तो स्वीकार करो, यह तो वस्तु तुम्हारी ही है, ठुकरा दो या प्यार करो। ये सुभद्रा कुमारी चौहान की राष्ट्रीय चेतना का वस्तुतः स्वर सुनाई देता है। ऐसी महान कवित्री को हम नमन करते हैं, पुण्य स्मरण करते हैं और इस विषय को यहीं विराम देते हैं। नए विषय के साथ फिर आपके समक्ष उपस्थित होंगे। आज्ञा दीजिए, नमस्कार।